जब आप किसी स्कूल में या किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं और आपके सुपीरियर ने आपको एक फाइल दी कि इसको आप पूरे को टाइप करो और आपने उस फाइल को पूरा small letter के अंदर टाइप कर दिया। टाइप करने के बाद में दोस्तों आपका सुपीरियर आपको कहता है कि इस फाइल को आपको Capital letter के अंदर टाइप करना था। तो आप ये सोच रहे होंगे कि हमारा पूरा जो टाइम था, जो हमने उसको टाइप करने में जो टाइम लगाया था, वो पूरा का पूरा टाइम हमारा बर्बाद हो चुका है। लेकिन दोस्तों अगर आप ऐसा सोचते हो तो बिल्कुल गलत सोच रहे हो, क्योंकि आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप कैसे small letter को Capital letters के अंदर कैसे एक सेकंड के अंदर उसको चेंज कर सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मैं राजेंद्र भास्कर स्वागत करता हूं आपका R Kay Educational YouTube channel में। अगर दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसको सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे देखो दोस्तों जैसे देखो दोस्तों हमने कुछ ही डॉक्यूमेंट हमारा, इसको हमने पूरे को टाइप कर दिया। टाइप करने के बाद में दोस्तों हमें कहा जाता है कि आपने इसको small letters के अंदर टाइप कर दिया, हमें इसको क्या करना था, Capital letter के अंदर, पूरे डॉक्यूमेंट को ही Capital letter के अंदर आपको टाइप करके देना है। तो आप क्या करोगे, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको पूरे को सिलेक्ट करेंगे। कंट्रोल ए से हम क्या कर लेंगे, सिलेक्ट कर दिया। सिलेक्ट करने के बाद में दोस्तों यहां ऊपर जाएंगे, देखो मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूं, ये देखो। अब यहां पे हम कहां जाएंगे, होम टैब के अंदर जाएंगे और होम टैब से कहां जाएंगे, ये देखो यहां पर ये जो आपको साइन दिखाई दे रहा है ये किसका है, Change case का, जिसके अंदर क्या लिखा हुआ है, change all the selected text to upper case, lower case और अदर कॉमन कैपिटलाइजेशन। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है सिलेक्टेड जो टेक्स्ट है आपका उसको आप Uppercase में, मतलब बड़ी एबीसीडी में या Capital letter में चेंज कर सकते हो, उसको small letters के अंदर चेंज कर सकते हो और अदर कॉमन कैपिटलाइजेशन उसके अंदर कर सकते हो, और जो सामान्य जो चीजें हैं वो उसके अंदर आप कर सकते हो। जैसे देखो यहाँ पे मैं इस जो एक एरो का साइन है इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूं। क्लिक करते ही सबसे पहले क्या आता है, Sentence case. तो Sentence case में ऑलरेडी हमारा जो पैराग्राफ है वो पूरा Sentence case में ही है। देखो पहला उसका जो स्टार्टिंग जो letter है वो क्या है, कैपिटल है, बाकी पूरा क्या है, small है। ये देखो जहां भी फुल स्टॉप आया है उसके आगे देखो कैपिटल से स्टार्ट हो रहा है, तो ये हमारा ऑलरेडी क्या है, हमारा Sentence case के अंदर है। तो हम Sentence case को एक बार बाद में देखते हैं। सबसे पहले हम दूसरे केस को उठाते हैं, क्या, Lowercase, कि सभी को क्या करना है, Lowercase में। तो देखो ये हमारा पूरा लोअर में है, स्टार्टिंग letter क्या हमारा कैपिटल रहता है, तो वो भी क्या हो जाएगा, अब small हो जाएगा। ये देखो दोस्तों, ये देखो हो चुका पूरा का पूरा हमारा जो पैराग्राफ था वो किसमें आ चुका, small letter के अंदर आ चुका। ये देखिए अब देखो नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं तो देखो हमारे पास क्या आता है, Uppercase, मतलब जो जितना भी आपने लिखा हुआ है सभी क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा Capital letter के अंदर आ जाएगा। तो ये देखो मैं इसको Uppercase के ऊपर क्लिक करता हूं, ये देखो पूरा का पूरा हो गया। जो हमें टास्क मिली थी कि आपने जो small letter में लिखा उसको Capital letter में कन्वर्ट करना है, तो देखो हमारी टास्क एक ही सेकंड के अंदर कंप्लीट हो गई। ये देखो मैं इसको थोड़ा सा छोटा करता हूं स्क्रीन को, ये देखो हमारा पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट था वो पूरा का पूरा क्या हो चुका, Capital letter के अंदर आ चुका। तो मैंने आपको दोस्तों ये कहा था कि आप एक सेकंड के अंदर उसको चेंज कर सकते हो, जैसा कि हमने कहा, हमने कर दिखाया उसको। फिर अगर आपके पास नेक्स्ट ऑप्शन आता है, वो ये कहे आपको कि आप कैपिटल नहीं करना है, आपको क्या करना है, आपको ये जो हर word है ना, हर word का पहला अक्षर क्या होना चाहिए, कैपिटल होना चाहिए। मतलब हर word का पहला अक्षर क्या हो, कैपिटल हो, बाकी पूरा क्या हो, small हो। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, Capitalize Each Word पे क्लिक करेंगे। ये देखो हर word का पहला अक्षर क्या हो चुका हमारा, कैपिटल हो चुका, बाकी पूरा क्या है word small में चल रहा है। ये हमारा होता है Capitalize Each Word. फिर हम क्या चाहते हैं, फिर हम देखो अभी हम क्या करेंगे नीचे देखो हमारे पास आगे क्या आता है, Toggle Case. Toggle Case के अंदर देखो नाम से भी वहां दिखा रहा है आपको, ये देखो पहला अक्षर वो क्या है, small है, बाकी पूरा का पूरा क्या है, Capital letter है। तो ये क्या करेगा, तो ये दोस्तों आपका जो लिखा हुआ है उनमें हर word के अंदर क्या करेगा, पहला जो अक्षर है उसको तो कर देगा small, बाकी पूरे word को क्या कर देगा, ये कैपिटल कर देगा। जैसे देखो मैं इस पे क्लिक करता हूं, ये देखो हर word का पहला अक्षर क्या है, small है, बाकी पूरा word क्या है, कैपिटल है। ये होता है आपका Toggle Case होता है। फिर आप वापस आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है उसके अंदर जो हमने सबसे पहला छोड़ा था कौन सा, Sentence case, उसको करते हैं। देखो तो Sentence case पे करते ही क्या होगा, हमारा पूरा का पूरा क्या होगा, small में आएगा। सिर्फ पहला जो है फुल स्टॉप के बाद में जो भी पहला हमारा letter वो क्या हो जाएगा, कैपिटल हो जाएगा। जैसे देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ओ कैपिटल हो जाएगा, बाकी पूरी लाइन क्या चलेगी, small में चलेगी। जैसे यहाँ पे वैन है, वैन में डब्ल्यू क्या हो जाएगा, कैपिटल हो जाएगा, बाकी पूरा small रहेगा। तो इसके लिए देखो यहाँ पे हम सेंटेंस पे हमने क्लिक किया है, देखो ओ कैपिटल हो चुका, और ये नीचे देखो यहाँ पे यू हो चुका, और यहाँ पे हमारा नीचे देखो वैन था, वैन का डब्ल्यू हो चुका। ये होता हमारा Sentence case. तो दोस्तों ये आज हमने पूरा Change case के बारे में पढ़ा यहाँ से। अगर दोस्तों आपको Change case के अंदर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट जरूर करना। अगर वीडियो दोस्तों आपको अच्छा लगे तो दोस्तों इसको लाइक जरूर करना और जितना हो सके इसको शेयर करना अपने दोस्तों के पास। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।